नमस्कार बच्चों, आज का हमारा चैप्टर है ए लेटर टू गॉड। आज इस चैप्टर की हम समरी कर रहे हैं। इस चैप्टर में लेंको एक किसान है जो अपनी फसल के प्रति काफ़ी समर्पित है, यानी वह पूरी तरह से अपनी फसल पर निर्भर करता है। यहाँ पर लेंको किसान के रूप में अपने खेतों को देख रहा होता है और वह चाहता है कि अब की बार जो उसकी फसल हो, उसके खेतों में जो फसल आएगी काफ़ी अच्छी होनी चाहिए। यह वह उम्मीद करके चलता है, आशा करके चलता है। लेकिन अचानक क्या होता है कि आकाश से ओले गिरने लग जाते हैं और ओलों को देख करके उसे काफ़ी दुख होता है, काफ़ी तकलीफ़ वह मनाता है और उसे लगता है कि ये सब ओले जो हैं उसके पूरे खेत को नष्ट कर देंगे, उसकी पूरी फसल को नष्ट कर देंगे। और देखते ही देखते उसकी सारी फसल जो है नष्ट हो जाती है, पूरा उसका खेत जो है वो बिल्कुल उसकी आँखों के सामने नष्ट हो जाता है। काफ़ी दुखी होता है ये सब देख करके और उसे बहुत दुख होता है कि उसकी फसल जो है इस प्रकार से देखते ही देखते नष्ट हो गई है, क्योंकि उसने ये सोचा था कि अब की बार अच्छी फसल होगी तो अच्छी इनकम भी होगी। यहाँ पर हम उसकी आस्था पर बात करेंगे क्योंकि वह गॉड पर काफ़ी विश्वास करता है, भगवान पर वह काफ़ी विश्वास उसका है कि भगवान हैं और उसकी इस दुख में काफ़ी मदद करेंगे। यहाँ पर हम देखते हैं कि वह काफ़ी सीधा इंसान था, काफ़ी सरल सा एक सीधा साधा सा बंदा है और उसने भगवान को एक लेटर लिखा, एक पत्र लिखा। उसने भगवान को लिखा कि उसे कुछ पैसे भेज दिए जाएं। भगवान को कहता है कि कुछ पैसे भेज दिए जाएं, लेकिन अपना जो लेटर होता है उसका वो पोस्ट बॉक्स में डाल देता है और डाकिया जो है उस लेटर को बॉक्स से बाहर निकालता है और देखता है कि उस पर क्या लिखा है, लेटर टू गॉड लिखा है, कि गॉड के नाम उसने लेटर को लिखा हुआ था, ये वह देखता है। उसके बाद वह काफ़ी हंसता है, इस बात पर उसे काफ़ी हंसी आती है कि लेटर लिखा गया है वो भी गॉड के लिए। और पोस्ट मास्टर के पास वह जाता है और पोस्ट मास्टर भी देख करके काफ़ी हंसते हैं और पत्र को पढ़ने पर काफ़ी गंभीर हो जाते हैं। उन्हें लगता है कि यह स्थिति जो है काफ़ी गंभीर है, चिंताजनक है और साथ ही वह उसकी सराहना भी करते हैं कि किस प्रकार से किसी व्यक्ति का इतना विश्वास है कि वह भगवान को पत्र लिख सकता है, भगवान को लेटर लिख सकता है।
पैसे के मामले में वह उसकी मदद करने की सोच लेते हैं। वो सोचते हैं कि इस बंदे का इतना विश्वास है तो हम इसकी मदद कर देते हैं, लेंको की मदद कर दी जाए। पत्र पढ़ने के बाद उन्हें लगता है कि लेंको की मदद कर दी जाए, तो इसलिए क्या करते हैं, डाकघर के जितने भी कर्मचारी हैं उनको कह करके वह कुछ दान का पैसा इकट्ठा करते हैं, कुछ पैसे इकट्ठे करते हैं ताकि उसको दान के रूप में दिए जा सकें। और सभी कर्मचारी जो है अपने वेतन में से, अपनी तनख्वाह में से कुछ हिस्सा उसे दे देते हैं। सभी लोग अपना अपना जो भी पैसा देना चाहते हैं तो वो उसको प्रदान कर देते हैं, दे देते हैं। और इस तरह से पचास से अधिक पैसों इकट्ठे वो कर लेते हैं। पेसोज यहाँ पे एक तरह की मुद्रा है, करेंसी है, जो वो इकट्ठा कर लेते हैं और इकट्ठा करके उसे वह पैसे भेज दिए जाते हैं। लिफाफे में बंद करके उसको वह पैसे भेज दिए जाते हैं, लेंको को पैसे भेज दिए जाते हैं। और इसमें ऊपर लिख दिया जाता है लेंको। रविवार को जब फिर से लेंको आता है और उसने पूछा कि क्या उसके लिए कोई लेटर आया है। एक बार वह संडे को फिर से आता है और पूछता है कि क्या उसके लिए कोई लेटर आया है, तो पोस्ट मास्टर ने एक पत्र निकाला और उसे लेंको को दे दिया। लेकिन जब वो पैसे देखता है तो हैरान नहीं होता है, हैरान वो नहीं होता है। क्यों नहीं होता है? क्योंकि उसे अपने ईश्वर पर, गॉड पर पूरा भरोसा है कि गॉड उसे एक दिन पैसे भेज देंगे और उसे उसके पैसे मिल जाएंगे। लेकिन जब वो पैसे गिनता है तो फिर उसे गुस्सा आ जाता है, क्रोध उसे आ जाता है। क्यों आ जाता है? क्योंकि उसमें पैसे कम थे। उसे ये विश्वास था कि गॉड जो है कभी भी उसके साथ धोखा नहीं कर सकते हैं। उसे पूरा विश्वास था कि अगर उसने सौ रुपये मांगे हैं तो सौ ही पैसे उसको मिलेंगे, लेकिन उसको यहाँ पर ओनली फिफ्टी रुपीज़ मिलते हैं, तो वह परेशान हो जाता है और उसे गुस्सा भी आ जाता है। वह एक फिर से पेपर लेता है, एक पेपर फिर से लेता है और एक लेटर फिर से लिखता है। उसमें क्या लिखता है, क्या लिखता है वह कि भगवान से शिकायत करता है। क्या शिकायत करता है कि उसे केवल सत्तर पैसे प्राप्त हुए हैं, बाकी के तीस पैसों जो हैं डाकघर के कर्मचारियों ने घपला कर दिया है और चुरा लिए होंगे। वो ये सोचता है उन्होंने पैसे चुरा लिए होंगे। यहाँ पर हम ये देखते हैं कि उसका भगवान पर पूरा भरोसा है, लेकिन वास्तव में जो उसकी हेल्प कर रहा है उनके लिए यह एक बुरी बात हो सकती है, उन लोगों के लिए यह एक बुरी बात हो सकती है। अभी हम इसके क्वेश्चंस देख लेते हैं। Short में हम आज इसके प्रश्नोत्तर की बात करेंगे। तो आप यहाँ पर देखिए, Who does Lencho have complete faith in? उसे किसमें पूरा विश्वास था? उसे भगवान में पूरा विश्वास था कि भगवान उसकी मदद करेंगे। Why does the postmaster send money to Lencho? Postmaster ने उसे मनी क्यों दी, क्यों पैसे उसे दिए थे? इसलिए उसे पैसे दिए थे ताकि उसका भगवान पर जो विश्वास है वो बना रहे। फिर है, Did Lencho try to find out who had sent the money to him? क्या उसने पता लगाने की कोशिश की कि उसे पैसे किसने भेजे हैं? नहीं, यहाँ पर वह कोई भी पता लगाने की कोशिश नहीं करता है। उसके बाद प्रश्न है कि Who does Lencho think has taken the rest of the money? उसे क्या लगता है कि उसके जो बाकी पैसे थे किसने ले लिए? तो उसे ये लगता है कि उसके बाकी पैसे जो थे डाकघर के कर्मचारी जो थे उन्होंने ले लिए, ऑफिस के एम्प्लॉयज़ जो हैं उन्होंने ले लिए हैं। ऐसा क्यों सोचता है? वो सोचता है कि ये ठगों का एक टोला है, बंच ऑफ क्रूक्स है जो उसके कुछ पैसे चुरा करके बैठे हैं। और वह भगवान को फिर से एक पत्र लिख देता है, लेटर लिख देता है कि ये सब कर्मचारी जो हैं उसके कुछ पैसे चुरा करके बैठे हैं। इस प्रकार से आज हमने इसकी प्रश्नोत्तर सहित पाठ की समरी देखी। मिलते हैं ऐसे ही किसी नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching.